दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को एक पोस्ट नजर आ रहा होगा, इसको मैंने फेसबुक से स्क्रीनशॉट लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं embassy of Nepal Doha state of Qatar. तो कतर में मौजूद नेपाल एम्बेसी ने वहाँ पर जो नेपाली कम्युनिटी से अपील किया है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा गया है दोहा एक्सपो 2023 में नेपाल पवेलियन को औपचारिक उद्घाटन समारोह में कतार स्थित नेपाली जन समुदायलाई उपस्थितिको लागि नेपाली राजदूतावास कतार हार्दिक अनुरोध गर्दछ। कार्यक्रम मिति 2023 अक्टूबर 9 मंडे, समय बेलुकी 5:30 बजे, स्थान नेपाल पवेलियन 72 ए अलविदा पार्क। दोस्तों, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने इस अपील को पढ़ने के बाद में समझ गए होंगे यहाँ पर क्या कहा जा रहा है। आप में से वो लोग जो कि नेपाल के नहीं है, अगर वो लोग नहीं समझे हैं तो उन लोगों को बताता चलूं, अभी कतर में दोहा एक्सपो 2023 के नाम से वहां पर जो फेस्टिवल चल रहा है, इससे पहले भी मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि कतर में 2 अक्टूबर से लेकर के 28 मार्च 2024 तक वहां पर बहुत बड़ा इवेंट चल रहा है जो कि दोहा एक्सपो 2023 के नाम से जाना जा रहा है। तो उस इवेंट में वहां पर बहुत सारी कंट्री वाले अपना अपना वहां पर कल्चरल को प्रमोट करते हैं। तो यहाँ पर नेपाल की एम्बेसी की तरफ से भी जो भी वहां पर कार्यक्रम रखा जाएगा तो नेपाल एम्बेसी की तरफ से नेपाली समुदाय के लोगों से अपील किया गया है, तो आप लोग जरूर जाकर उसमें पार्टिसिपेट करें। वहां पर ज्यादा से ज्यादा अपनी तादाद को यकीनी बना करके उद्घाटन समारोह को कामयाब बनाएं। तो मैं आप लोगों से अपील करना चाहता हूं कि दोस्तों, आप में से जो लोग आसानी से पहुंच सकते हैं वहां पर नजदीक के रहने वाले हैं अलविदा पार्क में, या ये कि अगर आप दूर दराज से भी हैं, अगर वहां पर आप आसानी से पहुंच सकते हैं तो जरूर पहुंचे और वहां पर देखें कि वहां पर आप लोगों को क्या कुछ देखने को मिलता है, जिसके लिए यहाँ पर कतर में मौजूद नेपाल एम्बेसी ने जो अपील किया है, आप लोगों को वहां पर क्या देखने के लिए मिलता है। ये उद्घाटन समारोह आज ही है, यानी कि आज 9 अक्टूबर है, मंडे का दिन है। यहाँ पर आप लोग टाइम देख सकते हैं कि टाइम जो यहाँ पर मगरिब का वक्त है 5:30 बजे, तो आप लोग जो है वक्त पर पहुंच सकते हैं अलविदा पार्क में। आप में से किन किन भाइयों को वहां पर जाने का इरादा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आगे शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा नेपाली भाइयों तक ये वीडियो पहुंच सके। दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, हम जल्द ही मिलते हैं किसी नई वीडियो में। चैनल के साथ में जुड़े रहें। अगर आप इसको यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप इसको फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। दोस्तों, यहाँ पर मैं आप लोगों को बताता चलूं कि अभी मैं एच ए मीडिया पर भी एक्टिव रहता हूं, तो वहां पर भी आप लोग मेरी वीडियोस को देख सकते हैं जो कि मैं करंट अफेयर पर बात करता हूं। तो चैनल को जरूर जाकर के विजिट करें, एच ए मीडिया फेसबुक और यूट्यूब।